आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो। आप जानते हो कि हमारे पिछले कॉन्वर्सेशन की वजह से एक बहुत बड़ा इंटरनेट मीम बन चुका है, जहां टीआरएस को लोग एसोसिएट करते हैं येटी के साथ।
वाह वाह वाह।
<laughs> मतलब अगर कोई भी टीआरएस का रील अपलोड होता है, उसके नीचे लोग कमेंट कर देते क्या येटी भी टीआरएस के मीम्स बनाते हैं।
<laughs> हाँ, उसमें काफ़ी सारे लोगों ने कंट्रीब्यूशन दिया है, मैं तो छोटा सा हिस्सा हूँ उसका।
नहीं, पर आपका एपिसोड मेन था, वो येटी वाला एपिसोड मेन था।
हम्म।
ये जो भी पॉडकास्ट हमने रिकॉर्ड किए, तीन पॉडकास्ट रिकॉर्ड किए थे, बहुत बड़ा रिस्पॉन्स आया ऑडियंस से।
हम्म।
तो ये रिस्पॉन्स को आपने डाइजेस्ट कैसे किया? मतलब आपके नज़रिए से क्या हुआ?
कई कई सारे लाइक माइंडेड लोग जुड़े, वो मेरे को सबसे बड़ा, जिसके बारे में पहले बड़ा स्केप्टिकल हुआ करता था, क्या ज़रूरत है कुछ करने की, बोलने की या शेयर करने की एक्सपीरियंसेस। फिर मुझे लगा नहीं यार, बहुत सारे लोग हैं जिनकी सिमिलर थॉट प्रोसेस हैं, जो सेम चीज़ों से कनेक्ट होते हैं, and they find lot of pleasure and intrigue and interest in what other peoples are doing. वो मेरे को सबसे बड़ी चीज़ लगी, क्योंकि इतने सारे लोगों ने देखा, और फौजी वाला तो शायद सबसे कम देखा है, पर adventure और येती वाला बहुत ज़्यादा देखा है। सो that shows कि हाँ, मतलब लोगों में इन चीज़ों में इंटरेस्ट था जो मैं पहले ज़्यादा सोचता नहीं था।
लाइक माइंडेड मतलब क्या? एक्सप्लोरर्स?
हाँ, आई मीन मेरे को लगता है यार हम में से हर किसी में, क्योंकि हम अगर हम अपना देखें, हम जहाँ से आ रहे हैं, हम सब हंटर गैदरर्स ही रहे हैं, हम हमेशा से नोमैड्स रहे हैं, हम हमेशा से ट्रैवलर रहे हैं, हमको हमेशा से प्रकृति के जो अलग-अलग चीज़ें हो रही हैं हमको फैसिनेट करते आ रही हैं। पर हमारी आजकल की जैसी ज़िंदगी हो गई है उसमें हमें बिल्कुल वक्ती समय ही नहीं है, और ये केवल इंडिया में नहीं है, वर्ल्ड ओवर ये ट्रू है। तो वो कहीं ना कहीं से वो एक इनर लॉन्गिंग कनेक्ट होती है, है ना। हर कोई ब्रेक फ्री करना चाहता है, हर कोई explore करना चाहता है, ना केवल outside world but also inner being.
हम्म।
तो वो चीज़ें मुझे बहुत लगी।
जब आप आउटर वर्ल्ड को explore करते हो, उसी एक्सप्लोरेशन से आपके इनर बीइंग की एक्सप्लोरेशन भी हो जाती है?
हाँ हाँ बिल्कुल यार, मतलब it is for me it's a supreme kind of meditative experience, क्योंकि I am cycling सुबह से शाम तक, I am absolutely alone, I am in the most beautiful of landscapes, दुनिया भर के, मतलब Africa was a transforming experience.
Okay, एक मिनट, एक मिनट, होल्ड दिस थॉट, थोड़ा कॉन्टेक्स्ट दीजिए क्योंकि कुछ ऑडियंस मेंबर्स ने शायद वो पहले वाले तीन पॉडकास्ट नहीं देखे, तो थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट दे दीजिए शॉर्ट में कि आप हो कौन और हम एक्सप्लोरेशन और साइकिल्स की बात क्यों कर रहे हैं।
तो हम्म, तो अभी मैं एक्सपीडिशन पे हूँ जिसमें मैं सारे कॉन्टिनेंट साइकिल कर रहा हूँ और हर कॉन्टिनेंट की हाईएस्ट पीक क्लाइंब कर रहा हूँ, और जो धरती के लोएस्ट लैटिट्यूड हैं जिसके नीचे केवल अंटार्कटिका है, ऐसी तीन जगह हैं, न्यूजीलैंड में इनवर कारगिल, अफ्रीका में केप अगुलहास और अर्जेंटीना में उशुआया, साउथ अमेरिका में। तो ये तीन वो टिप्स भी मैं टच कर रहा हूँ।
और एक्सप्लोरेशन से पहले आप क्या करते थे?
हम्म, उसके पहले मैं स्पेशल फोर्सेस में था, उसके बीच में मैंने थोड़ा चाइना में टाइम पास किया, फिर और इधर उधर घूमा।
<laughs> क्या टाइम पास किया था चाइना में?
मार्शल आर्ट सीख रहा था एक साल।
ओके काफ़ी एडवेंचरस लाइफ रही है पर क्या ये एक्सप्लोरेशन का बेस स्पेशल फोर्सेस से निकल के आया है?
हम्म, हम्म, ना नहीं, ये मेरा शुरू से था, बिल्कुल शुरू से था।
नहीं? ओके
स्पिरिचुअलिटी भी और adventure भी और पूरा इंटरकनेक्टेड है ये, इंडिपेंडेंट साइलोज नहीं है मेरे लिए। तो मैं जो कुछ भी करता हूँ मैं केवल एक पर्टिकुलर एक्टिविटी के लिए नहीं कर रहा हूँ, वो सब कुछ कनेक्टेड है मेरा।
जी।
क्योंकि स्पिरिचुअलिटी तो बेस है, क्योंकि बचपन से, क्योंकि वो मैंने किताबें बहुत autobiography of a yogi six class में पढ़ ली, उसके बाद मैं रामकृष्ण आश्रम बहुत बचपन से जा रहा हूँ, तो वो तो मेरी ज़िंदगी की फाउंडेशन है। और शायद उसने मेरी ज़िंदगी के रास्तों को बहुत सीधा रखा है। बहुत टचवुड बहुत कम कॉम्प्लिकेशंस रही हैं मेरी ज़िंदगी में, और उसको सीधा रखने के लिए मैंने सेक्रीफाइस भी बहुत सारी करी हैं। लाइफ इज़ नॉट ईजी, तो you have to choose and decide कि what is the right path for you, and for that you have to leave lot of things.
I think हमने टच अपॉन किया था लास्ट टाइम uh, एक एपिसोड में। मैं फिर से आपसे पूछूँगा सर जब uh, आपने अपना मिलिट्री करियर का चैप्टर क्लोज किया तब एग्जैक्टली लाइफ में हुआ क्या था और आपके दिमाग में क्या चल रहा था? एक्सप्लोरेशन ही करनी थी या एक ब्लैंक स्लेट थी दिमाग में?
यार तब मेरी ऐसी स्टेट थी कि फ़ौज में जो कुछ करना था वो मैं कर चुका था और मुझे फ़ौज का पता है आगे क्या होने वाला है। मतलब it was a very predictive route. Fauj is very predictive organisation, specially once you have finished off with your twelve years of service या थर्टीन ईयर्स जो आपकी फील्ड में होते हैं, उसके बाद बहुत ही प्रिडिक्टेबल प्रोग्रेशन है आर्मी में। और तब तक मेरा मतलब मेरे को बहुत सारी चीज़ों में इंटरेस्ट था, बहुत कुछ मैं करना चाहता था। मतलब ये मुझे नहीं पता था क्या करना था। मतलब मुंगेरी लाल के हसीन सपने बहुत सारे दिमाग में थे, है ना, बचपन के हसीन ख्वाब जो देखे थे, और कोई तरीका नहीं था कि यार वो सच कैसे होंगे, क्या होगा, कैसे होगा। पर वो होता है ना कई बार की ज़िंदगी में ये आप कन्विंस होते हैं कि क्या नहीं करना, पर आपको कई बार ये, मतलब ये नहीं पता होता क्या करना है। But I was ready to gamble, क्योंकि उसके बाद तो फ़ौज की अच्छी ज़िंदगी शुरू होती है बारह साल के बाद, है ना, you pick up command और बाकी फील्ड की नौकरी आपकी ख़त्म है या वट एवर। पर मैं वो predictive run of the mill मेरे लिए it is a fantastic place, again I am saying, मतलब वो मेरा परसेप्शन ऐसा था।
जी।
पर मेरे को बहुत कुछ करना था यार ज़िंदगी में। और तब से लेके मतलब मैंने 2011 में फ़ौज छोड़ी और तब से लेके आज तक कितने, अब तो ज़्यादा साल हो गए आर्मी छोड़े हुए, हर साल मेरा बहुत एक फैसिनेटिंग रहा है, बहुत अलग रहा है और बहुत बहुत फुलफिलिंग रहा है।
बिफोर we move forward मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा। Um, पिछले एक साल में उस फेज़ की वजह से जब आपकी भी रिकॉर्डिंग हुई थी uh, उसके बाद बहुत कुछ हुआ है।
हम्म।
एंड uh, मैं बहुत बड़े बड़े लोगों से मिला हूँ हस्तियों से मिला हूँ क्रिकेटर्स पॉलिटिशियंस बिग बिजनेसमैन बहुत सारे लोग मुझसे ये पूछ रहे कि सबसे मेमोरेबल गेस्ट कौन था? मैंने अक्सर आपका नाम लिया।
वाह वाह यार, great,
Out of all the six hundred guest बस ये कहना चाहता कि मैं आपको हर कोई लाइफ में किसी ना किसी चीज़ को चेज कर रहा है।
fantastic, thanks man, thanks.
Maybe I keep faujis and monks in a separate category ये दो कैटेगरीज ना explore कर रहे हैं। लाइफ को, दिमाग को, दुनिया को। आ, एवरी वन एल्स चीज़ों को चेज कर रहे हैं, नंबर्स को, फेम को, मनी को, एटसेट्रा एटसेट्रा। और जितने भी फौजीज मिले उनमें से शायद आप सबसे मेमोरेबल हो because of what you chose to do after your फौजी करियर।
हम्म।
तीन पॉडकास्ट किया आपके साथ, शायद पिछली बार आठ घंटों के लिए हमने बात करी थी, सात आठ, like it was a very long conversation, but मैं फिर भी आपको जान नहीं पाया हूँ क्योंकि जो भी आपके डिसीजंस है, जिस तरह से आप लाइफ जी रहे हो, प्लस आपकी एक बहुत हेल्दी लव लाइफ भी है, आप उसे भी बैलेंस कर रहे हो, ये बहुत रेयरली दिखाई देता है।
हाँ, पिछली बार हाँ, काफ़ी लंबा होता। हाँ जी। hmm. हम्म।
बस जिस तरह से आप explore कर रहे हो साइकिल पे, it's, it's just a very different life and genuinely you are one of the most contented people I have met.
या यार मैं अलग, हाँ मैं अलग कर रहा हूँ क्योंकि मैं अगेन मतलब जो हम कर रहे हैं वो हमारी सोच का रिफ्लेक्शन है। मतलब it's a seed planted in our head which slowly grows and you know it engulfs your thinking. जो भी whatever we are doing, whatever state we are in, whatever how we react to situation, it's all somewhere subconsciously हमारे दिमाग में कुछ है विच इज़ कंट्रोलिंग थिंग्स। तो मेरे साथ भी ऐसे ही था, मतलब मैं समहाउ मेरे को बचपन से एक बड़ा, क्योंकि हमको डिसीजन लेने में बहुत परेशानी होती है कि यार सब लोग कर रहे हैं मेरे को ठीक नहीं लग रहा, तो मेरे को बचपन से ही किसी तरह से ये दिमाग में बैठ गया कि मेजॉरिटी इज ऑलवेज रॉन्ग।
<laughs>
तो मेरे लिए डिसीजन मेकिंग ना बहुत आसान हो गई।
वाह।
तो जो कुछ जब भी कोई मेरे को कोई ये रीज़न देता था कि यार मेजॉरिटी तो यही कर रही है, तो it was very easy, I just use to turn 180 degree opposite and do जो मैं करना चाहता था। क्योंकि मेरे को ये कन्विक्शन स्टैटिस्टिक्स या वैसे भी आप एनालिसिस कर लो तो if majority is doing it then there is something corrupt about it, either it is very easy और वेरी इजीली अटेनेबल और there is nothing great about it. I mean majority is wrong in majority of the cases, in few cases it is right. So <laughs> तो वो कन्विक्शन मेरे में शुरू से था ये वाला, तो इसीलिए मैंने कई सारी चीज़ें वो नहीं करी जो लोग जवानी में कर लेते हैं, और उसके कारण मेरे को बहुत फ्रीडम मिली अपनी बात। मैंने कभी घर नहीं खरीदा, मैंने कभी कोई पैसे नहीं बचाए, उसके थोड़े कष्ट भी हुए, but it gave me lot of freedom. तो you can, you know, when you have to leap forward you can leap the maximum when you have less baggage. अगर आपके पीठ पे काफ़ी भारी पिट्ठू है then you can not take a big leap, है ना। तो जितनी आपकी मिनिमल लाइफ है, जितने मिनिमल वांट्स हैं और जितना माइंड ब्राइट है, आप उतनी ज़्यादा लीप ले सकते हो। तो आई वॉज नेवर फैसिनेटेड और convinced by the way of the worlds, never. And I always had this habit of reading जब से मैं छोटा था। मेरा पूरा टाइम पढ़ने में जाता था और ज़्यादातर मतलब शुरू में तो फ्लैश गॉर्डन और वो मैंड्रेक की कॉमिक्सें हुआ करती थी, फैंटम की, और मेरे को अभी तक वर्बैटम याद है वो कॉमिक्सें। और वो समहाउ मैं अपनी वही फैंटेसी जी रहा हूँ जो फ्लैश गॉर्डन कभी मार्स पे चला गया, कभी कहीं चला गया, और बिल्कुल बैरन लैंडस्केप है वो जो देख रहा है, वहाँ अकेले घूम रहा है और उसके adventures, और वो मतलब it left a deep imprint on me. And plus क्योंकि मैं बहुत स्पिरिचुअलिटी और बहुत फिलोसफी पढ़ रहा था, तो मेरे को तो शुरू से ही बहुत मैश्ड अप चीज़ें लगती थी।
और फिर मेरे को लगता है कि यार सक्सेस की हर किसी को अपनी डेफिनेशन ईजाद करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी।
It is not always the highest, the fastest, the brightest, the most liked, है ना। You know, bliss, peace, harmony, love, it's not a quantifiable quantity and which matters most.
जी।
तो इसीलिए मतलब उन मामलों में मेरे को बड़ा यकीन था कि जो समाज की जो परिभाषाएं हैं तरक्की की, उन्नति की, वो हो सकता है उसमें कुछ गलत हो या मेरे लिए सही नहीं है, और मेरे को अपने तरीके से परिभाषित करना है कि मैं ज़िंदगी में क्या पाना चाहता हूँ। और ये सब बहुत ही एक छोटे ख्वाब थे, मतलब हम तो हिंदुस्तान में तो इमेजिन नहीं कर सकते ना वो चीज़ें जो मैं कर रहा हूँ, मतलब मैं खुद नहीं सोच सकता था ये सब कुछ। पर जब हमारा यकीन बहुत तगड़ा है, जब हमें पता है, हम किसी ने बड़ा अच्छा कहा है कि there are many things in life which are worth more than the life itself, है ना। तो पर वो यकीन आने में वक्त लगता है, वो यकीन आपको अपने आप लाना पड़ता है कि आप समाज की स्थापित मानसिकता से हटके जो करना चाहते हो तो आप अकेले खड़े हो, है ना।
हम्म।
फिर अगर आप फेल हुए तो दुनिया आएगी बोलने के लिए, मैं तो पहले ही कह रहा था, हैं, नमूना क्यों कर रहा है, पहले ही बोल रहे थे। तो यू कैन स्लीप वॉक, जो रास्ते बने हुए हैं उस पर आप आराम से चल सकते हो, और जैसी ज़िंदगी दुनिया, वो उसमें भी कोई बुराई, मेरे को उसमें कोई बुराई नहीं लगती, पर आप अपनी सोच के हिसाब से चलो, वो आपकी चॉइस है। तो वो चॉइस मैंने हमेशा से रखी, और किस्मत से जो मैंने संबंध बनाए, जो मेरे दोस्त हैं, जो मेरी जो वाइफ है वीना, हम लोग बचपन से क्लासमेट्स हैं, और जो मेरे दोस्त हैं, मतलब वो हमेशा से, और मेरी फैमिली हमेशा से मेरे साथ रहे हैं, क्योंकि उनको यकीन था मैं जो कर रहा हूँ। और जैसे कई हमने अपनी पर्सनल लाइफ में डिसीजन लिए बच्चे नहीं पैदा करने का, जो कुछ था वो वीना के लिए बहुत मुश्किल था, पर over a period of time she got convinced. तो वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, एक सॉलिड फाउंडेशन चाहिए आपको अगर ऐसी इमारत खड़ी करनी है अपने यकीनों पे, तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को explore करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।